Assalamu alaikum guys. Today we discuss about some shorthand or outlines of Pitman Shorthand Book. So let's see. ये तो दोस्तों ये कुछ शॉर्ट फॉर्म्स हैं जो हमारे आने वाले हमारे लेक्चर्स में भी हमें मदद देंगी, हमारे एक्सरसाइज जो हम हल करेंगे उनको उनमें उनको हल करने में मदद देंगी। और ये जो अल्फाज जो बड़े होते हैं उनको शॉर्ट जो एक स्ट्रोक के ज़रिए से हम उसको प्लेस करके हमारा अपना टाइम जो है वो बचा सकते हैं। जी सबसे पहले ये है फॉर, ये एक वर्ड है, ठीक है। इसके लिए एफ़ को अबव the line लिखेंगे तो ये हमारा फॉर है। इसके बाद जिस तरह हम दी को लिखते थे ऑन the line, ये हमारा होता था दी। अब हम इसी तरह इसको अबव the line इसी तरह एक डॉट डालेंगे, ये शो करेगा ए या एन को। जिस तरह हम टू लिखते थे ऑन the line, इसी तरह हम अगर अबव the line लिखेंगे तो वो होगा ऑफ। हम लिखते थे बट को ऑन the line इस तरह, तो अगर हम इसको अबव the line लिखेंगे तो ये हमारा होगा ऑन। इसी तरह डू जिसका शॉर्ट फॉर्म थी ऑन the line D की, लेकिन अगर हम इसको अबव the line लिखते हैं इस डी को तो ये क्या बनेगा, हैड। फ्रेजिंग में जब हम दी को इन चीज़ इन शॉर्ट फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे तो किस तरह होगी। For example on the, on वैसे तो सीधा ऐसे होता है, लेकिन जब फ्रेजिंग में लिखेंगे तो ऑन को थोड़ा तिरछा कर कर ऑन दी इस तरह टीके लगाएंगे, ये दी को शो करता है, ये ऑन दी हो गया। इस तरह फॉर एग्जांपल हम लिखते हैं जी बट दी, तो क्या होगा कि बट जैसे तो सिंपल तो है, ये ऐसे है ऑन the line, लेकिन हम इसको थोड़ा तिरछा करेंगे बट और ये दी। इसी तरह हम डू लिखते थे, ये ये डू लिखा था हमने ऑन the line, had है अबव the line, और अगर हम इस डी को थ्रू the line लिखें तो ये वर्ड बन जाएगा डिफरेंट या डिफरेंस, ठीक है।
अगर हम ये चीज़ देखें, हम लिखते होते हैं इश, इश शो करता है शेल को, जिसकी शॉर्ट फॉर्म है ऑन द लाइन। लेकिन अगर हम इसको थ्रू द लाइन लिखते हैं तो ये बन जाएगा हमारा विश। इस तरह एक वर्ड है पुट, तो हम थ्रू द लाइन पी लिखेंगे तो ये हो जाएगा पुट। लेकिन अगर हम इसको डार्क करके इस तरह अगर थ्रू द लाइन लिखेंगे तो ये बनेगा टू बी, ठीक है। इसी तरह जब हम लिखते थे फॉर एग्जांपल ऑन, तो ऑन लिखते थे हम ऐसे अबव द लाइन, ठीक है, लाइट। लेकिन अगर हम इसको ऐसे डार्क करके लिखते हैं तो ये हमारा वर्ड बनता है ऑफ। इस तरह एक वर्ड है can, I can, we can, it can, ठीक है। तो कैन किस तरह लिखेंगे, के के स्ट्रोक को अबव द लाइन लिखेंगे, ये हो जाएगा हमारा कैन। और अगर हम लिखना चाह रहे हैं गो, गो की भी शॉर्ट फॉर्म है, वो किस तरह होगी, वो जी को लिखेंगे हम अबव द लाइन. ये ये देखिए आप बिल्कुल सिंपल से हैं, सिर्फ इनको आपने एक दफ़ा जब रिपीट करना शुरू कर लिखना स्टार्ट करेंगे, एक्सरसाइज की प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत जल्द आप इनको सीख जाएंगे। आपको अंदाज़ा हो जाएगा हाँ जी ये मैंने यहाँ पे लिखा ये कैन है, ये यहाँ पे लिखा ये कम है, ये लिखा है गो है, इस तरह ये गिवन है, इस तरह ये आपको अंदाज़ा हो जाएगा, आपको समझ आएगी, बहुत जल्द समझ आ जाएगी। इसके बाद एक लफ्ज़ है ought, O U G H T, वो कैसे होगा, ये ऑफ जो था ये डार्क में सीधा ऊपर से था जैसे ऑन था, ये थोड़ा सा तिरछा होगा ऐसे ऑट। आगे हम देखें, हम रूटीन में हमारे लफ्ज़ होते हैं, इन भी हमारा रूटीन में ज़्यादा यूज़ होता है और एनी भी हमारे काफ़ी यूज़ होता है वर्ड। तो इसके लिए सिंपल जो एन का सर कॉन्सोनेंट है उसको अबव द लाइन लिखेंगे, ये इन के लिए भी यूज़ होगा और एनी के लिए भी यूज़ होगा। इन्हीं वर्ड से कुछ डेरिवेटिव्स भी हैं, वो भी शॉर्ट फॉर्म्स हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमारा एक वर्ड होता है बीइंग, तो हम क्या करेंगे, ये देखें यहाँ से बी और साथ इसको इंग, ये बीइंग हो गया। हमें इसमें कोई वावल प्लेस करने की ज़रूरत नहीं है, कोई इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह ये वर्ड है डूइंग, इसमें क्या करेंगे, डी डार्क सर कॉन्सोनेंट और साथ ये इंग, ये डूइंग हो गया। हैविंग, यहाँ से ये हैव और ये इंग, हैविंग। इसी तरह गोइंग भी यूज़ बहुत होता है वर्ड, तो इसके लिए भी आसानी से ये जी का गो और ये साथ में इंग। अब आप ये चीज़ नोट करें कि जहाँ पर पहला स्ट्रोक आपका फिनिश होगा ना, वहीं से आपका सेकंड स्टार्ट होगा। ये नहीं है कि जो सेकंड पोजीशन है आप उसको देखते रहे, नहीं, जहाँ पर पहला फिनिश होगा वहीं से दूसरा स्टार्ट होगा। ये आपने याद रखना है।